दोस्तों, भारत में अभी ऐसे कई रहस्य हैं जिनका जवाब किसी को नहीं मिला है। कई धार्मिक स्थान ऐसे हैं जिनसे जुड़े रहस्य बताते हैं कि अभी काफ़ी कुछ रिसर्च करना बाकी है। इन रहस्यों में से एक है देश के सबसे अमीर मंदिरों में शुमार तिरुवनंतपुरम का श्री पद्मनाभ स्वामी मंदिर का सातवां दरवाज़ा। अमीर मंदिर की वजह से सुर्खियों में रहने वाले इस मंदिर में एक गेट है। ये गेट अभी तक खुला नहीं है और कहा जाता है कि अगर ये गेट खुल जाए तो इसमें इतना खजाना निकलेगा कि भारत एक बार फिर अमीर हो सकता है। दोस्तों, जब पद्मनाभ मंदिर के सातवें दरवाजे पर नासा के वैज्ञानिकों को जो मिला, उसे देखकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। भारत समेत दुनिया भर में ऐसे कई रहस्य हैं जिनके बारे में आज तक इंसानों को कोई जानकारी नहीं है। विज्ञान चाहे कितनी भी उन्नति कर ले, लेकिन ऐसी कई पहेलियां हैं जिन्हें साइंस आज भी सुलझा नहीं पाया है। आज हम आपको एक ऐसे मंदिर के बारे में बताने वाले हैं जिसके अंदर आज भी अरबों के सोने, चांदी, हीरे, जवाहरात और भी कितना सारा खजाना छुपा हुआ है। उसका पता लगाने के लिए भारत के उच्चतम न्यायालय में अर्जी दी गई थी और काफ़ी मेहनत के बाद कपाट भी खोले गए, लेकिन वैज्ञानिकों की टीम के साथ जो चमत्कार हुआ उसे देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कहते हैं कि स्वयं नागलोक के नाग इस मंदिर के खजाने की रक्षा करते हैं। हम बात कर रहे हैं दक्षिण भारत के तिरुवनंतपुरम में स्थित पद्मनाभ मंदिर के बारे में। यह मंदिर अपने अंदर कई रहस्य छुपाए बैठा है। कहते हैं यहाँ तकरीबन सात तहखाने मौजूद हैं और जिसमें सातवें तहखाने में जो खजाना है उसकी रक्षा नागलोक के नाग, पौराणिक पिशाच और अन्य कई अलौकिक देवता करते हैं। जिस भी इंसान ने सातवें दरवाजे को खोलने की कोशिश करी है, या तो गुप्त तरीके से वो गायब हो गया और या फिर अचानक से उसकी मौत हो गई। प्यारे दोस्तों, बात है सन 1930 की, जब लुटेरों का एक ग्रुप पद्मनाभ मंदिर में करोड़ों का खजाना लूटने आया। उन्होंने जब सातवें दरवाजे को खोलना चाहा तो अचानक से कुछ भयंकर नाग उसके पीछे पड़ गए। ऐसा माना जाता है कि प्राचीन काल के संतों ने शक्तिशाली नागपाश मंत्र द्वारा इस कक्ष के प्रवेश द्वार को सील किया है और पद्मनाभ मंदिर के सातवें दरवाजे को केवल सबसे सटीक समझ वाला पुजारी ही गरुड़ मंत्र के जाप से खोल सकता है। लेकिन सन 2011 में सरकार द्वारा एक ऐसी नादानी हो गई कि जिसका पछतावा आज भी उन सभी वैज्ञानिकों को होता है जिनके द्वारा पद्मनाभ मंदिर का वो दरवाज़ा खोलने का प्रयास किया गया। पद्मनाभ स्वामी मंदिर केरल के तिरुवनंतपुरम में मौजूद भगवान विष्णु का सबसे प्रसिद्ध मंदिर है। इस मंदिर के गर्भगृह में भगवान विष्णु की विशाल मूर्ति विराजमान है, जिसे देखने के लिए रोजाना हजारों भक्त दूर दूर से आते हैं। इस प्रतिमा में भगवान विष्णु शेष नाग पर शयन मुद्रा में विराजमान है। मान्यता है कि तिरुवनंतपुरम नाम भगवान के अनंत नामक नाग के नाम के ऊपर रखा गया है। यहाँ पर भगवान विष्णु की विश्राम अवस्था में प्रतिमा हमें दिखाई देती है। लेकिन आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि आखिर इस मंदिर का निर्माण किसने कराया और आखिर इस मंदिर में जो करोड़ों का खजाना है वो किसकी अमानत है। दोस्तों, मंदिर का निर्माण राजा मार्तंड ने करवाया था। भगवान विष्णु को समर्पित पद्मनाभ मंदिर को बाद में त्रावणकोर के राजाओं ने बनवाया, जिसका जिक्र नौवीं शताब्दी के ग्रंथों में भी मिलता है। और इसके बाद इस शाही परिवार में खुद को भगवान पद्मनाभ को ही समर्पित कर दिया। अपना जितना भी खजाना था उन्होंने इस मंदिर के सातवें तहखाने में छुपा दिया। इस मंदिर के गर्भगृह के नीचे हमें सात तहखाने मिलते हैं, जिसमें छह तहखाने के दरवाजे पर तो ताला लगा हुआ है, लेकिन सातवें तहखाने के दरवाजे पर कोई ताला नहीं है। बस नाग के दो निशान हमें वहाँ दिखाई देते हैं और कहते हैं कि किसी ने भी इस दरवाजे को खोलना चाहा तो इस समय नागों द्वारा उसकी मृत्यु हो जाएगी। जब इस शाही परिवार ने अपना सारा खजाना पद्मनाभ मंदिर को दे दिया तो कई लुटेरों की नज़र इस मंदिर पर पड़ी, लेकिन आज तक जिसने भी इस दरवाजे को खोलने का प्रयास किया, या तो वो रहस्यमय रूप से गायब हो गए या कुछ ही दिनों बाद उनकी मृत्यु हो गई। सन 2011 में सरकार द्वारा भी एक ऐसा ही कदम उठाया गया। एक सेवानिवृत्त आईपीएस अधिकारी सुंदर राजन ने मंदिर के खजाने की जांच करने की मांग सुप्रीम कोर्ट में दायर करी। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने भी खजाने के बारे में पता लगाने के लिए सात सदस्य की कमेटी का गठन किया। तिरुवनंतपुरम के लोगों का यही कहना था कि सरकार द्वारा भूल कर भी अगर उस दरवाजे को खोल दिया गया तो सभी लोगों के लिए मुसीबत का पहाड़ टूटेगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उन दरवाज़ों को खोलने के आदेश पारित कर दिए। इसके बाद एक कमेटी का गठन हुआ जिसमें कई सारे वैज्ञानिक भी थे और कई सारे आईपीएस अधिकारी भी थे। जब वो पद्मनाभ मंदिर के गर्भगृह के नीचे गए तो वहाँ एक एक करके उन्हें सात दरवाजे दिखाई दिए। जब उन्होंने पहला दरवाज़ा खोला तो अंदर का नज़ारा देखकर उन सभी वैज्ञानिकों के रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि अंदर कई सारे कीमती रत्न और कई हीरे जवाहरात मौजूद थे। जिसके बाद एक एक करके वैज्ञानिकों द्वारा छह दरवाजे खोल दिए गए, जिनके ऊपर ताला लगा हुआ था और अंदर से उन्हें कई करोड़ों की संपत्ति प्राप्त हुई। इन छह तहखानों के अंदर कीमती रत्न पत्थरों के साथ साथ एक लाख करोड़ रुपए की कीमती धातुएं वैज्ञानिकों को प्राप्त हुई। लेकिन अब इंतज़ार था उस सातवें दरवाजे का, क्योंकि सभी को यही आशा थी कि जब छह तहखानों में इतना खजाना मिल सकता है तो सातवें तहखाने में ऐसा क्या होगा। लेकिन चौंकाने वाली बात यह है कि उस तहखाने के दरवाजे पर कोई ताला नहीं लगा हुआ था। इस बात से सभी लोग डरे हुए थे, क्योंकि लोगों का यही कहना था कि आज तक जिसने भी तहखाने को खोलना चाहा वो ज़िंदा नहीं बच पाया। वैज्ञानिकों के मन में जानने की इच्छा थी, ऐसा क्या है सातवें दरवाजे में, या तो अपार सोना है या फिर कोई खतरनाक हथियार हो सकता है। लेकिन जब वैज्ञानिकों द्वारा इस सातवें दरवाजे को खोलने का प्रयास किया गया तो ताला ना होने के बावजूद भी दस जने मिलकर भी इसे खोल नहीं पाए। तब वैज्ञानिकों ने उस दरवाजे पर कान लगाकर सुना तो अंदर से पानी बहने की आवाज़ आ रही थी। कुछ लोगों का ऐसा भी कहना है कि इस दरवाजे का दूसरा रास्ता अरब सागर की खाड़ी में खुलता है। जब लाख कोशिश करने के बावजूद भी वैज्ञानिक इस दरवाजे को नहीं खोल पाए तो वैज्ञानिकों को भी शास्त्र का सहारा लेना पड़ा। उन्होंने मुख्य पुजारी की व्यवस्था करी जिसे बहुत अच्छी तरह से गरुड़ मंत्र आता हो, क्योंकि इस दरवाजे को केवल वही खोल सकता था जो कि एक सटीक पुजारी हो जिसे गरुड़ मंत्र के ऊपर सिद्धि प्राप्त कर रखी हो। दोस्तों, जब उस पुजारी ने दरवाजे के सामने गरुड़ मंत्र का जाप करना शुरू किया तो मंदिर में अचानक ही बहुत ज़ोर से कंपन होने लगा। इस कंपन से सभी लोग बहुत ज़्यादा डर गए और गरुड़ मंत्रों को बीच में रोकने के कारण उस पुजारी के दिल का दौरा पड़ने से उसी समय मौत हो गई। ये नज़ारा देखकर वहाँ सभी वैज्ञानिकों के रोंगटे खड़े हो गए। कहते हैं कि पहले दिन हार मानकर वे लोग वहाँ से लौट गए, लेकिन छह तहखानों में से कई लाख करोड़ों का खजाना सरकार को प्राप्त हुआ था। लेकिन एक से दो दिन के बाद वो खबर आई जिसे सुनकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएँगे। वो कमेटी दरवाजे को खोलने का प्रयास कर रही थी। उस कमेटी के दो सदस्यों की अकारण ही मौत हो गई और एक एक करके सभी के जीवन में तरह तरह की मुसीबतें आने लगी। तब पद्मनाभ मंदिर के पुजारी ने सरकार को ये सख्त आदेश दिए कि अगर आइंदा इस सातवें दरवाजे को खोलने का प्रयास किया गया तो इसी तरह मुसीबतें बढ़ती रहेंगी। तो सरकार को भी पद्मनाभ मंदिर के सामने अपने घुटने टेकने पड़ गए और उसके बाद ये निर्णय लिया गया कि उस सातवें दरवाजे को आज के बाद कोई भी नहीं खोलेगा, क्योंकि आज तक जिसने भी उस दरवाजे को खोलना चाहा उसे किसी न किसी प्रकार की अनहोनी का सामना करना पड़ा। आईपीएस अधिकारी सुंदर राजन, जिन्होंने पद्मनाभ मंदिर का खजाना खुलवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करी थी, कहते हैं कि इस कमेटी के गठन के बाद उनका स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा खराब होने लगा और अचानक ही उनकी भी मृत्यु हो गई। इस घटना के बाद मंदिर प्रशासन ने एक बहुत भयंकर चेतावनी जारी कर दी, यदि किसी ने भी उस अंतिम कक्ष को खोलने की कोशिश करी तो अंजाम सच में बहुत बुरा होगा। दोस्तों, तिरुवनंतपुरम नाम एक नाग के ऊपर पड़ा है और वही नाग आज भी इस खजाने की रक्षा करता है। आखिर कैसा है पद्मनाभ स्वामी का मंदिर, आइए जानते हैं। दोस्तों, मंदिर में एक स्वर्ण स्तंभ भी बना हुआ है जो मंदिर की खूबसूरती में इजाफा करता है।
मंदिर की गलियारों में अनेकों स्तंभ बनाए गए हैं, जिनके ऊपर सुंदर नक्काशी की गई है, जो इस मंदिर की भव्यता में चार चाँद लगाते हैं। और अगर आपको इस मंदिर में प्रवेश करना है तो पुरुषों को धोती और महिलाओं को साड़ी पहनना अनिवार्य होता है। भगवान विष्णु को समर्पित इस मंदिर में भगवान की इतनी बड़ी मूर्ति है कि उनके दर्शन मंदिर में बने तीनों दरवाज़ों से ही किए जा सकते हैं। पहले द्वार से आपको भगवान का सर दिखाई देता है, केंद्र के द्वार से भक्त भगवान की नाभि से खिलते कमल को देख सकते हैं और तीसरे द्वार से उनके चरण को देखा जा सकता है। अब दोस्तों, आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि क्या पद्मनाभ मंदिर का ये दरवाज़ा कोई नहीं खोल सकता? तो इसका जवाब जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। पद्मनाभ मंदिर के सातवें द्वार को खोलने से एवं उसके खजाने को खोलने की बात होती है तो अचानक से भय का माहौल बन जाता है और अनहोनी की कहानी सबके सामने आने लगती है, क्योंकि मंदिर के सातवें द्वार पर कोई ताला नहीं है और ना ही कोई कुंडी है। यहाँ जो सांपों के प्रतिबिंब हैं और वही नाग देवता आज भी इस मंदिर की रक्षा करते हैं। लेकिन दोस्तों, ऐसा कहते हैं कि सोलहवीं शताब्दी के एक सिद्ध पुरुष योगी या फिर कोई तपस्वी द्वारा इस दिव्य दरवाजे को खोला जा सकता है। तो दोस्तों, पद्मनाभ मंदिर के रहस्य के बारे में क्या आप आज से पहले जानते थे या आपको कोई भी बात अच्छी लगी हो तो नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताना। साथ ही वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।